तो वेलकम साल आफ यू जेट टांसफर्म के इस लेक्चर नमबर एट में आपका मोस्ट वेलकम्स है तो इस वीडियो से पहले मैं आप से रिक्वेश्ट करूंगा प्लीज मेरे को सब्सक्राइब करें लाइक और शेयर करें तो अब पॉइंट बाते हैं इस लेक्चर में हम क्या सेखने वाले हैं यह हमारा में मोट्र है हम इस लेक्चर में डिफ्रेंस एक्वेश्ट को हम सौल करना सिखेंगे जेट टांसफोर्म मेथर्ट से तीक है solution of the difference difference equations with constant coefficient using using z-transform methods यह important है तो पहले actual में है क्या यह समझ लेते हैं हम यह relation between fk fk plus 1 fk plus 2 fk plus 3 is called difference equation मतलब इन में एक relation हो इसको हम करते है difference equations and expression for fk in term of k which satisfies the equation is called its solutions okay now some important results additional results आप कर सकते है important rules zfk sequence के साथ आपको मालूम है fz होता है यह fourier sorry z transform है हमारा zfk plus 1 so zfk plus plus zfz minus zf of 0 यह rules है इन्हें याद रखना है आपको zfk plus 2 तो z square fz z square f0 minus zf1 ठीक है यह पहले दो में z square है और पर zf1 है तो यह rules हो गया next z k minus 1 क्या हो सकता है k minus 1 z raise to minus 1 fz होता है z k minus 2 minus 2 fz एपके consider the casual sequence of this तो इन सब का यूज करके इस property का यूज करके हमें अब इस difference equation को solve करना है तो यह हमें साथ ध्यान में रखेगा अम इसका equations का solution हम क्या कर सकते हैं या तो हम inversion method से solve कर सकते हैं something but inversion method से भी solve करने के लिए पहले हमें क्या होगा fz तो हम क्या करेंगे इस पर rules apply करेंगे और fz find करेंगे जो आपका work होगा ना पहला क्या होगा कि apply Z transform take Z transform first second find fz in term of z okay third taking inverse z transform ठीक है इसको working rule भी आप कर सकते हैं तो इसके according हम और करेंगे अब यहां पर जो होगा चौथा में हम चाहिए था आप कौन से method से कर सकते हैं inversion method apply कर सकते हैं और partial ठीक है इनुवर्शन और partial method के लिए हमें चाहिए कि वह function इस form में break हो जाए तब ही कर सकते हैं और fz का हो जो आप जेट की जो डिनामेटर की factors होंगे वह क्या होने चाहिए linear और non repeated होने चाहिए ठीक है तो ना अब आते हम एक स्कुष प्रावलम लिया है हमने एक पाथ शेसा प्रावलम से तो मैंने इस lecture में एक दो प्रावलम सौल करेंगे एक और एक और वीडियो बनाओं जिसमें 34567 यह वीडियो प्रावलम को solutions करेंगे तो पहले दो प्रावलम से लेते हैं तो question number one कि महें ले लिया है question number one का solutions कैसे निकांगे तो support this is one और यहां पर के आपको मालूवी से greater than one है कि जो casual sequence रहता है तो इसके बारे में वर्क करना है तो यह ध्यान में रखेगा तो first apply z transform ज्यादा कुछ work करने की ज़रूरत नहीं है एक आप एक system के तुरू work करिए हो जाएगा fk plus one plus one by two z fk और z one by two rest और ठीक अब फार्मूले यह फार्मूले ही apply करना बहुत important है यह होगा हमारा इसको जो हम break करेंगे तो यह होगा z fz minus यह देख लिए यहां पर हमने लिखा हुआ है यह z f0 z f of 0 tick यह जाएगा plus one by two यह जाएगा fz is equal to यह होगा और यहां पर क्या लिखेंगे आप समझ लेजिए z upon z minus one by two यह हो गया क्योंकि फार्मूला कौन सा आपका z a rest to k क्या होता है z upon z minus a ठीक है जब यह mod z greater than a वाली conditions है यह हो गया मतलब k greater than or equal to 0 तो यह हो गया हमारा और f of 0 इस question में दिया हुआ है f of 0 यह 0 है तो मतलब f of 0 वाला यह वाला term तो 0 हो गया तो यह मिलेगा z fz minus plus 1 by 2 fz is equal to z upon z minus 1 by 2 ठीक तो fz common है यहां पर ठीक है तो fz common ले लिए तो total अगर हम fz निकाल लें तो यह z plus 1 by 2 यहां पर और यहां भी क्या हो जागा जेड़ पॉन जेड़ माइनस 1 by 2 ठीक यह हो गया तो अब यह जेड़ f of z equal to क्या हो जाएगा जेड़ अपॉन जेड़ प्लस 1 by 2 और जेड़ माइनस 1 by 2 ठीक यह तो इस तरह बैसे हो गया अब चाहें तो आप इसको parcel fraction to convert कर लें या तो फिर inversal method apply कर लें दोनों से कर सकते हैं कोई problem नहीं है तो मैं अगर parcel fraction वाला concept यूज करूं parcel fraction तो आपको इस तरह से पहले इसको break करना होगा आप जेड़ वाला sequence लाना पड़ेगा उसके बाद है आगे cover को पाएगा ठीक है यह important है तो यह जेड़ यहां पर बेश सकते हैं आप जेड़ अपन जेड़ प्लस 1 by 2 और यहां पर दाएगा जेड माइनस 1 by 2 अब इसको जो है ना पार्सल फैक्शन में convert करना है तो इट कैन भी रीटेन आप इसको लेख सकते हैं आप जेड माइनस 1 by 2 हो जाएगा माइनस 1 upon z plus 1 by 2 हो जाएगा इस तरह से ब्रेक हो जाएगा और fz upon z तो fz equal to क्या हो जाएगा फिर से z upon z minus 1 by 2 minus z upon z plus 1 by 2 टीट बट यह ध्यान में रखेगा, यह function जो है न, इस form में अगर break होता है, तभी यह apply कर पाएंगे, नहीं तो नहीं apply होगा, अब inverse ले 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 जाए, inverse z transform, तो inverse z transform, z inverse f of z is equal to z inverse z upon z minus 1 by 2, z inverse z upon z plus 1 by 2, तीक, यह हो गया f k, is equal to, अब यह f के हो गया, तो अब यह क्या हो जाएगा, 1 by 2, raise power k, minus, यह minus 1 by 2, raise power k, यहाँ पर k greater than an equity, तो यह मिल गया हमारा sequence, तो इस problem में हमने इस partial fraction वाला concept यूज़ कर लिया, यह आप inversion से जाते, तो फिर inversion वाला apply करना होता, तो inversion के लिए आपको क्या चाहिए? दोनों apply कर सकते हैं, आप inversion के लिए फिर आपको यह find करना होता, जट के वाला सन, fz, और उसके बार आगे residue and pole find करके फिर work कर सकते थे, तो मैंने यह problems ऐसे बताया हुआ, तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, तो next को देखेंगे, next वाला problem में लेता हूँ हमें, अब इस पे आजाएं, 12K plus 2, 7K plus 1, fk equal to 0, k is greater than or equal to 0 दिया हुआ है, इस पे हमें work करना है, तो मान लिज़े, अब फिर से वहीं काम करना है, यह one ले लिजे, तो हम फिर से हैं कहा करेंगे, apply, z transform, z transform को apply कर देना है, यह ध्यान में रख लिजेगा, तो z transform 12 तो यहां चला जाएगा, z, और curly bracket, fk plus 2 जाएगा, minus 7, z, fk plus 1, plus z, fk, is equal to 0, यह हो कहा है, तो अब इस पर apply करना है, z square, f of z, minus z square, f of 0, यह formula है, z, f of 1, ठीक है, यह formula होगे, पहले वाला bracket, minus 7, z, f of z, minus z, f of 0, plus z, तो यह जाएगा, fz, और अब इसमें देख लिएजी, क्या-क्या given है, questions में already given हुए, f of 0 और f of 1 is 3, f of 0 यहां पर 0 है, f of 1, 3 है, तो यहां पर 12 तो रहे रहे रही, z square, f of z रहेगा, यह 0 होगे, तो minus z, वह एपन 3z हो जाएगा, कि minus 7, z, fz हो जाएगा, यह 0 हो गया, और plus fz हो जाएगा, अब इसको simplify कर लेना है, तो 12 z square, हम z को collect कर रहे है, minus 7z plus 1, f of z minus 36z equal to 0, ठीक है, तो अब f of z क्या होगा, 36z upon 12 z square minus 7z plus 1, ठीक है, यह हो गया, तो अब हम चाहें, तो फिर से वह पार्सल fraction होगा, बट मैं इसको अभी inversal से जोल करूँगा, ठीक है, inversal method apply करूँगा, ठीक है, inversal methods के through करेंगे, तो पहले हम factor कर लेते हैं, और pole को बार कर लेते हैं, तो 36z upon, यह हो जाएगा, आपका, simplify कर लेते, यह हो जाएगा, 4z minus 1, और यह हो जाएगा, 3z minus 1, यह हो जाएगा, आपका, इसका factors, तो चुक्कि, z minus होता है, तो यहां से हम 44 common लेंगे, दोनों में से, तो fz is equal to हो जाएगा, 36z upon 4 और 3 common लेंगे, तो यह हो जाएगा, 12, यह हो जाएगा, z minus 1 by 4, और यह हो जाएगा, z minus 1 by 3, तिक, यह cancel हो जाएगा, तो fz हमारा मिल गया, 3z upon, z minus 1 by 4, और z minus 1 by 3, यह मिल गया, अब inversion method के लिए, पहला work जो हमें क्या करना है, z rest to k minus 1 fz को find करना है, तो यह पहले find कर लेते हैं, find, तो यह आपके हो जाएगा, 3, z rest to k, और यह हो जाएगा, और यहाँ पे, z minus 1 by 4, और z minus 1 by 3, यह हो गया, ठीक है, so suppose, this is 1, this is 2, अब pole की बात कर लेते हैं, pole, pole of fz, लिक, कैसे find करते हैं, pole of fz, putting denominator equal to 0, putting denominator equal to 0, तो z minus 1 by 4, और z minus 1 by 3 equal to 0, 1 by 3, मिल जाएगा, और z equal to 1 by 4, मिल जाएगा, और यह कैसे pole होंगे, क्योंकि इनके power 1 है, तो मतलब यह simple pole हो गया, simple pole, यह भी वैसा ही हो जाएगा, simple pole, तो जब बहुत simple pole हैं, तो अब क्या करना है हमें, अब जो है न, residue find करना है, z rest to in pole पर, तो अब हम यहाँ पर फार्मा लेखेंगे पहले, residue of z rest to k minus 1 fz, at z equal to a, ठीक है, for simple, simple के लिए क्या होता है आपका, z minus a, z rest to k minus 1 f of z, और इन सब की value z equal to a, ठीक है, इन सब की value कहाँ पर रहेगे हमारी, z equal to a, तो z equal to a पर हमने निकाल ले आई है, मतलब, तो अब हम क्या करेंगे, फिर से अब इस पर 1 by 3 पर निकाल लेंगे, और 1 by 4 पर निकाल लेंगे, तो first, 1 by 3 पर ले लेते हैं, तो z equal to 1 by 3 रहेगा, ठीक है, तो residue of z rest to k minus 1 fz, at z equal to 1 by 3, और यह कैसा है, simple है, सबको बाता है, that is a simple, तो अब यहाँ पर जाएगा, z minus 1 by 3, into, z rest to k, तो z rest to k, into 3 है यहाँ पर, ठीक है, यह है न, और फिर से, denometers में, z minus 1 by 4, और z minus 1 by 3, इन सब की value, z equal to 1 by 3 पर, यह गया, मिल जाएगा, 3 into 1 by 3, rest to k, divided by, 1 by 3, minus 1 by 4, ठीक, तो कितना हो गया यह, 3, 4, बारा, मतलब बारते हैं, ठीक, 36, 1 by 3, rest to k, बट यहाँ पर हो जाएगा, minus, क्योंकि यह minus मिलेगा, ठीक है, पार, ने, सब्स है, प्लस है, प्लस मिलेगा, no minus, minus नहीं मिलेगा, simplify कर यह, तो 12 ही मिले, 1 by 12 मिलेगा, पर यह हो गया, अब यह, मान लेज़े, r1 है, ठीक, अब धूसरा निकालेंगे हैं, residue of z rest to k minus 1, fz, at z equal to 1 by 4, ठीक है, z equal to 1 by 4, तो अब बेस पर निकाल लेजे, मान लेजे, r2 है, यह, z minus 1 by 4, 3, z rest to k, divided by z minus 1 by 4, z minus 1 by 3, और इन सब की value, z equal to 1 by 4, पर निकालना है, तो यह चला जाएगा, रख दीजे, 1 by 4, 3, 1 by 4, rest power, k, divided by, ठीक है, 1 by 4, minus 1 by 3, तो simply काले, minus 36, 1 by 4, rest power, k, यह निकाल गया, तो अब fk क्या वाजाएगा, r1 plus r2, sum of residue, मालूम ही है, fk is equal to what, fk सबको मालूम है, fk is equal to, वाजाएगा, sum of residue, z, k minus 1, fz, ठीक है, add pole, तो हो जाएगा यह, पहला, r1 plus r2, तो r1 अभी हमें मालूम है, कितना है, 36, 1 by 3, power of k, minus 36, 1 by 4, raise power of k, 36, आप common चाहे, तो common ले सकते हैं, तो 1 by 3, raise power of k, minus 1 by 4, raise power of k, यह मिल गया, fk, तो यह inversion method से हो गया, चाहे तो हम इसको parcel fraction method से भी solve कर लेते, वो easily for, और हो जाता, और यहां पर हो जाएगा, के is greater than equal to 0, तो इस तरह से, students आप inversion method, apply करके, भी solve कर सकते हैं, parcel fraction से भी solve हो जाएगा, बट उसके लिए conditions, यह ध्यान में रखना है, कि parcel fraction के लिए, कौन-कौन सी conditions होनी चाहिए, पार्सल fraction के लिए अप्लाई करना है, आपको, तो यह जो remaining problems है, इसको मैं next videos में बताऊंगा, आपको कैसे इनका में solution निकाला है, सेम प्रोसेस है, करना के आपको पहला, पहला आपको है find, जो apply z transform करना है, इसके बाद find fz निकालना है, taking inverse लेना है, अब inverse find करने के लिए, चाहिए आप inversion method apply कर लिए, या parcel fraction method apply के लिए, दोनों में से कोई एक ही apply करेंगे, दोनों नहीं होगा, बट parcel तभी apply हो पाएगा, जब fz upon z वाला form बनता हो, ठीक है, अदर्वाइस फिर, आप inversion apply करिए, और calculate करिए, so take care, thank you, bye-bye.